Welcome to current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम 20 जनवरी 2024 का Current Affairs शॉर्ट नोट्स के माध्यम से रिवीजन करने वाले हैं। अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आइए आज की शुरुआत करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, पानी के बीच परमाणु क्षमता से लैस ड्रोन हेल 523 का परीक्षण किसने किया है? तो हाल ही में हेल 523 का सफल परीक्षण नॉर्थ कोरिया के द्वारा किया गया है और इसका परीक्षण जो है जेजू द्वीप के पास किया गया है। इसका अर्थ होता है सुनामी और इसमें दुश्मन पर छिपकर पानी से हमला करने के लिए इसको यूज किया जाने वाला है और इसको डेवलप किया है नॉर्थ कोरिया ने। विश्व सुनामी जागरूकता दिवस 5 नवंबर को मनाया जाता है। सुनामी जो है इसके लिए अनिवार्य होता है भूकंप, पहले भूकंप आता है उसके बाद सुनामी आती है। सुनामी का मतलब होता है अर्थ तट की ओर उठने वाली लहरें जो होती हैं उसी को है सुनामी कहा जाता है। वरुणास्त्र क्या है? तो वरुणास्त्र एक हैवी वेट टॉर्पीडो है, यानी कि पानी की मिसाइल है और इसको स्वदेशी रूप से डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया है। नेक्स्ट है आईएनएस विक्रांत जो है भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है और इसको लॉन्च किया गया था 2 सितंबर 2022 को कोच्चि से प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। गहराई नापने के लिए फैदोमीटर का यूज किया जाता है और हाइट नापने के लिए अल्टीमीटर का प्रयोग किया जाता है। टाइटेनिक का मलबा देखने गई जो पनडुब्बी थी उसका नाम था टाइटेनिक टाइटन पनडुब्बी और इसको बनाया था ओशियन गेट कंपनी के द्वारा इसको बनाया गया था। और वो जो टाइटन पनडुब्बी नीचे गई थी टाइटेनिक जहाज़ का मलबा देखने के लिए, वो खुद मलबा बन गई और वहाँ पर वो ध्वस्त हो गई थी। समुद्रयान जो है भारत का यहाँ पर जो है समुद्र के नीचे एक मिशन है जिसके लिए पनडुब्बी विकसित की गई है, उसका नाम है मत्स्य 6000 पनडुब्बी का नाम है और इसको लॉन्च किया जाएगा ministry of earth science के साइंस के द्वारा। इसके अलावा गगनयान मिशन भी जो है भारत का अंतरिक्ष मिशन है, समुद्रयान मिशन समुद्र के लिए मिशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Boeing India engineering and technology centre का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो हाल ही में Boeing India engineering and technology centre का उद्घाटन जो है बेंगलुरु में किया गया है प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। बोइंग कंपनी जो है ये विमान विमानन क्षेत्र में कार्य करती है और ये यूएसए की कंपनी है। इसके अलावा यहाँ पर बोइंग सुकन्या कार्यक्रम किया गया था जिसमें महिलाओं की विमानन क्षेत्र में भागीदारी बढ़ाने के लिए इसको यहाँ पर शुरू किया गया है। बोइंग कंपनी का यूएसए से बाहर ये सबसे बड़ा जो है इन्वेस्टमेंट होने वाला है और सबसे बड़ा ये केंद्र होगा। विमानन क्षेत्र में यहाँ पर जो है अगली पीढ़ी के विमान तैयार करना यहाँ पर इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट है कर्नाटक में भैंसों की दौड़ जो कि कीचड़ में आयोजित की जाती है, इसको कंबाला कहते हैं और पहली बार जो है बेंगलुरु में आयोजित की गई है। मैसूर का प्रसिद्ध दशहरा त्यौहार नाडा हब्बा है। जोग जलप्रपात जो है शरावती नदी पर स्थित है, कहाँ है? कर्नाटक में है। इसको गरसप्पा और महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहा जाता है। कॉफ़ी का जो पौधा है भारत में सर्वप्रथम बाबा बुदान की पहाड़ियों में लगाया गया था और बाबा बुदान की पहाड़ियाँ कर्नाटक में स्थित हैं। कॉफ़ी के उत्पादन के मामले में विश्व में ब्राज़ील पहले स्थान पर है और भारत में पहले स्थान पर कर्नाटक है। यक्षगान जो है प्रमुख नृत्य है कर्नाटक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के स्वदेशी खजूर कच्छी खरेक को जीआई टैग मिला है? तो हाल ही में जो जीआई टैग है इसके लिए जो एक्ट है 1999 में आया था और इसको 2003 में लागू किया गया था। जीआई टैग प्रदान करता है वाणिज्य उद्योग मंत्रालय, जिसके वर्तमान में मंत्री हैं पीयूष गोयल। पहला जीआई टैग दिया गया था 2004 में दार्जिलिंग की चाय को और ये पश्चिम बंगाल का जीआई टैग था। अभी हाल ही में जो है गुजरात का जो ये कच्छी खरेक जीआई टैग है, ये खजूर है स्वदेशी, इसको जीआई टैग दिया गया है। इसके अलावा गिर केसर आम है, गुजरात का पहला फल था और अब दूसरा बना है खजूर, इसको जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट है शाही लीची का जो जीआई टैग है वो बिहार के पास है। सी बकथॉर्न का जीआई टैग लद्दाख के पास है। कम्बम अंगूर का जीआई टैग जो है तमिलनाडु के पास है। कारी इशादी आम का जीआई टैग कर्नाटक के पास है। इसके अलावा धौलावीरा जो है यहाँ पर जो है गुजरात में स्थित है और ये भारत का चालीसवां विश्व धरोहर स्थल है। गुजरात में ही यहाँ पर जो है धोरडो गांव स्थित है और इसको बेस्ट टूरिस्ट प्लेस घोषित किया गया है डब्ल्यूटीओ के द्वारा। इसके अलावा गुजरात में माटी कला महोत्सव, उत्तरायण और पतंग महोत्सव जो है आयोजित किए जाते हैं। मोढेरा गांव जो यहाँ पर है गुजरात में, ये हमारा चौबीस इंटू सेवन सौर ऊर्जा वाला गांव है भारत का। नेक्स्ट है कलारी जो एक पनीर है जम्मू कश्मीर का, इसको जीआई टैग दिया गया है। चुरपी भी एक पनीर है और इसका जीआई टैग अरुणाचल प्रदेश के पास है। यूनेस्को की जो अमूर्त धरोहर सूची है उसमें हाल ही में गरबा नृत्य को शामिल किया गया था और ये भारत की पंद्रहवीं और नवीनतम अमूर्त धरोहर जो कि यूनेस्को में शामिल है बनी है। बसोली पेंटिंग जो कि जम्मू कश्मीर की है, इसको जीआई टैग दिया गया है। उस्ता कला का जीआई टैग और बीकानेर का जो जीआई टैग है यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव भी आयोजित किया गया है और ये बीकानेर राजस्थान का जीआई टैग है। नेक्स्ट है भारत का पहला इंडिया इनोवेशन ग्राफीन केंद्र कहाँ लॉन्च किया गया है? तो हाल ही में IICG India innovation graphene centre का उद्घाटन किया गया है। कहाँ पर? केरल में। तो इसका उद्घाटन जो है कोची में इसका शुभारंभ किया गया है। माकेर विलेज में यहाँ पर किया गया है। शुभारंभ जो है भारत सरकार और केरल सरकार ने मिलकर इसका किया है। और केरल सरकार की तरफ से सीएम जो हैं पिनरई विजयन इसमें पार्ट लिए थे। जो ग्राफीन है ये क्या होता है? तो ग्राफीन जो है ग्रेफाइट की एक परत होती है। ये मान लेते हैं पूरा जो है ग्रेफाइट है और इसकी एक परत जो है ये हमारी ग्रेफीन हो जाएगी और ये मजबूत और हल्की भी बहुत होती है। और इसका इंडिया इनोवेशन ग्राफीन केंद्र जो है केरल में लॉन्च किया गया है। कोची को जो है अरब सागर की रानी कहा जाता है। ग्रेफाइट जो है हमारा विद्युत का सुचालक होता है और ये पेंसिल में भी पाया जाता है, जबकि हीरा जो होता है यहाँ पर विद्युत का कुचालक है और जो हीरा चमकता है इसका कारण होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो है इसका कारण है, यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन इसका कारण होता है। इसके अलावा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के अन्य उदाहरण हैं मारीचिका और ऑप्टिकल फाइबर में यही सिद्धांत कार्य करता है। बाजरे का उत्कृष्टता केंद्र जो है हैदराबाद में खोला गया है। हीरा जो है हमारा क्रिस्टलीय होता है और ग्रेफाइट और फ्लोरीन जो ये क्रिस्टलीय हैं। अक्रिस्टलीय में देखें तो कोयला और चारकोल आते हैं। नेक्स्ट है सशस्त्र सीमा बल का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? बात करें एसएसबी की, यानी कि सशस्त्र सीमा बल, इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन का युद्ध हुआ था, उसके बाद जो है इसकी स्थापना की गई और उन्नीस सौ तिरसठ में नेपाल भूटान सीमा पर इसको तैनात किया गया था। ध्येय वाक्य यहाँ पर है एसएसबी का सेवा सुरक्षा भाईचारा, और इसके हेड जो हैं आईपीएस दलजीत सिंह चौधरी को बनाया गया है। भारत के उपराष्ट्रपति आप लोग जानते ही हैं जगदीप धनखड़ हैं। इन्होंने चुनाव में मार्गरेट आल्वा को हराया था। महान्यायवादी भारत के वर्तमान में आर वेंकट रमनी हैं और महान्यायाधीश का पद जो है आर्टिकल 76 में दिया गया है। महान्यायवादी जो होता है भारत सरकार का सबसे बड़ा वकील होता है। जो महान्यायवादी है पार्लियामेंट मीटिंग में भाग तो ले सकता है, बोल सकता है, लेकिन उसमें मतदान ये नहीं कर सकता है। नेक्स्ट है मुख्य सूचना आयुक्त जो हैं हीरालाल समारिया जो हैं ये बनाए गए हैं। सीआईएसएफ की पहली महिला हेड आईपी आईपीएस नीना सिंह बनी हैं। बीएसएफ के प्रमुख जो हैं नितिन अग्रवाल बने हैं और आईसीजी के हेड जो हैं राकेश पॉल को बनाया गया है और इसकी स्थापना जो है एक फरवरी 1977 में की गई थी। और कैबिनेट सचिव जो है वर्तमान में राजीव गाबा है। आईसीजी यहाँ पर है इंडियन कोस्ट गार्ड, इसके हेड राकेश पॉल हैं। इसकी स्थापना एक फरवरी 1977 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे ऊंची डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सामाजिक न्याय की प्रतिमा का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो इसका उद्घाटन जो है आज किया गया है। स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस इसको नाम दिया गया है, यानी कि न्याय, सामाजिक न्याय की प्रतिमा इसको बुलाया जाएगा। इसका शुभारंभ जो है आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा स्वराज मैदान में किया गया है। इसका शुभारंभ वाई एस जगमोहन रेड्डी के द्वारा किया गया और ये वहाँ के आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की ये दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है और ये कांसे की प्रतिमा है। कितनी ऊंचाई है इसकी? यहाँ पर 125 फीट की प्रतिमा है और यहाँ पर जो प्लेटफॉर्म बनाया गया जिस पर ये रखी गई है उसकी ऊंचाई इक्यासी फीट है। तो टोटल ये हमारी हो जाएगी 206 फीट ऊंची प्रतिमा है टोटल। स्टैचू ऑफ नॉलेज जो है लातूर महाराष्ट्र में है। किसका है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का ही है। स्टैचू ऑफ इक्वलिटी भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा है और ये भारत के बाहर यूएसए में स्थित है। और भारत से बाहर दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा जो है स्टैचू ऑफ इक्वलिटी जो कि यूएसए में स्थित है। कहाँ पर? मैरीलैंड, यहाँ पर एक इनका राज्य है वहाँ पर है और ये भी भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा है। स्टैचू ऑफ वननेस जो है मध्य प्रदेश में है, ओंकारेश्वर में आदि शंकराचार्य की प्रतिमा है। स्टैचू ऑफ ट्रस्ट जो है विश्वास स्वरूपम या फिर स्टैचू ऑफ बिलीफ जो है महादेव जी की प्रतिमा है। कहाँ पर है? नाथ द्वारा गणेश टेकरी राजस्थान में ये स्थित है। स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी जो है ये हमारी कैंपगौड़ा एयरपोर्ट पर है और ये कैंपगौड़ा जी की मूर्ति जो कि बेंगलुरु में स्थित है कैंपगौड़ा एयरपोर्ट पर। स्टैचू ऑफ इक्वालिटी जो है हैदराबाद में है, संत रामानुजाचार्य की प्रतिमा है। और स्टैचू ऑफ इक्वालिटी एक आप लोगों ने देखा था कि वो यूएसए में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की थी। स्टैचू ऑफ इक्वालिटी जो भारत में है ये संत रामानुजाचार्य की प्रतिमा है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो हैं इनकी पत्रिका है मूक नायक और इन्होंने बहिष्कृत हितकारिणी सभा की भी स्थापना की थी। जातियों का अंत इनकी एक बुक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौ साल बाद पारंपरिक भैंसों की लड़ाई मोहजूज का आयोजन कहाँ हुआ है? मोहजूज जो कि भैंसों की लड़ाई होती है इसको शुरू किया गया है असम में। कहाँ पर? मोरीगांव स्थान पर, और इसको नौ साल बाद रीस्टार्ट फिर से सुना पुनः शुरू किया गया है। 2015 में सुप्रीम कोर्ट ने इसको बैन कर दिया था और इसका शुभारंभ जो है वहाँ के सीएम हेमंत बिस्व शर्मा के द्वारा किया गया है। असम में बिहू, देहिंग पटकई और गज उत्सव मनाए जाते हैं। जल्लीकट्टू जो है तमिलनाडु में मनाया जाता है और पोंगल त्यौहार भी तमिलनाडु में आयोजित किया जाता है। जल्लीकट्टू तमिलनाडु, और जो ये होता है इसमें सांडों की लड़ाई होती है। कनुमा जो है मवेशियों की पूजा होती है, कहाँ पर? तेलंगाना में। देहिंग पटकई जो कि भारत का नवीनतम राष्ट्रीय उद्यान है, असम में स्थित है।
थाई पूसम फेस्टिवल जो है तमिलनाडु में होता है। यहाँ पर भगवान मुरुगन यानी कि कार्तिक को कार्तिकेय को यह समर्पित होता है। यहाँ पर पीले रंग के वस्त्र पहने जाते हैं और सुई जो है ये लोग अपनी जीभ के आर पार करते हैं। गुब्बारा फेस्टिवल यानी कि बैलून फेस्टिवल जो है कोयम्बटूर तमिलनाडु में आयोजित किया जाता है और कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। नेक्स्ट है, मछली उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए कृत्रिम चट्टान परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो कृत्रिम चट्टान परियोजना केरल में इसका उद्घाटन जो है किया गया है विझिंगम में, और इसको यहाँ पर जो है मछली उत्पादन को बढ़ावा देना इसका उद्देश्य है। शुभारंभ किया है पुरुषोत्तम रूपाला जो कि भारत के पशुपालन मंत्री हैं। पानी में मनुष्य फूलों की आकार की चट्टान बनाएगा जिससे मछलियाँ कलेक्ट हो सकेंगी। और यहाँ पर जो है इसमें योजना में जो है रेशियो जो है पैसे का सेंटर यहाँ पर साठ रुपये देगा और चालीस जो रुपए होंगे वो राज्य देने वाला, यानी कि रेशियो साठ इस टू चालीस जो है वो रेशियो रहने वाला है। स्टैचू स्टडी ऑफ रॉक यानी कि चट्टानों के अध्ययन को पेट्रोलॉजी कहा जाता है। ज्वालामुखी क्रिया से आग्नेय चट्टानों यानी कि प्राइमरी रॉक्स का निर्माण होता है। और परतदार चट्टानें यानी कि सेडिमेंट्री रॉक्स जो होती हैं, अवसादी रॉक्स इनको कहा जाता है, और ये सर्वाधिक जीवाश्म इसमें पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, बेसाल्ट चट्टान से टूटने से मृदा जो होती है वो काली बन जाती है और ये पाई जाती है कहाँ पर? साउथ इंडिया में इसको रेगुर कहा जाता है। और काली मृदा जो है कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होती है, यहाँ पर कॉटन जो है अच्छे से होती है। और टिटेनिफेरस के कारण जो है इसका रंग जो है वो काला होता है। ग्रेफाइट जो है, ग्रेफाइट से नीस बनता है और नीस से सिस्ट बनता है और ये मेटामॉर्फिक रॉक का उदाहरण हो जाएगा। नेक्स्ट है, सांसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना के प्रशासन के लिए कौन सा ऐप हाल ही में लॉन्च किया गया है? तो हाल ही में एमपी लैड्स यानी कि member of local area development scheme parliament के लिए यहाँ पर एक ऐप लॉन्च किया गया है जिसका नाम है ई साक्षी ऐप। और प्रशासन के लिए पेपरलेस करने के लिए इसको लॉन्च किया गया है। किसने लॉन्च किया है? मॉस्पी यानी कि ministry of statistics and programme implementation के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। और एमपी लैड्स जो है इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। यहाँ पर जो है हर सांसद को अपने क्षेत्र के विकास के लिए पाँच करोड़ रुपए मिलते हैं और ये जो रुपए मिलते हैं नॉन लैप्सेबल फंड होता है, यानी कि अगर यहाँ पर खर्च नहीं होगा तो ये अगले साल भी इसको यूज कर सकते हैं। पैसा यहाँ पर इनको कहाँ पर खर्च करना होता है? जो एमपी है वो यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, लोकसभा क्षेत्र का है, अगर जिस लोकसभा क्षेत्र का है तो वो उसी लोकसभा क्षेत्र में यहाँ पर खर्च कर सकता है। अगर कोई एमपी जो है यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट राज्यसभा में है तो वो अपने राज्य में भी जहाँ से वो नियुक्त किया गया है वहाँ पर कहीं पर भी पैसा खर्च कर सकता है। अगर कोई जो यहाँ पर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जिसको मनोनीत राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, राज्यसभा में बारह लोग किए जाते हैं, तो ये भी आप ध्यान रखें।
अगर वो जो है पूरे भारत में कहीं पर भी पैसा खर्च कर सकता है। नेक्स्ट है, नया संसद भवन जो है 28 मई 2023 को वीर सावरकर की जयंती के उपलक्ष्य में यहाँ पर जो है इसको शुरू कर दिया गया था। और मंत्रियों की संख्या जो है 15% की गई है इक्यानवे संविधान संशोधन के द्वारा। और दिल्ली में जो है 10% ही मंत्री बन सकते हैं टोटल सदस्यों का। और जो है लोकसभा और यहाँ पर जो राज्यों में है वो 15% मंत्री बन सकते हैं टोटल मेंबर्स का। पीएम ग्राम सड़क योजना 25 दिसंबर 2000 को यहाँ पर शुरू की गई थी। मिशन इंद्रधनुष जो है 25 दिसंबर 2014 को शुरू किया गया था और ये वैक्सीनेशन से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोचिंग संस्थाओं के लिए गाइडलाइन किसने हाल ही में जारी की है? तो हाल ही में जो है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा कोचिंग संस्थानों के लिए गाइडलाइंस जारी की गई हैं, जिसमें प्रमुख जो यहाँ पर गाइडलाइंस है उनको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर जो है 16 वर्ष से कम के जो बच्चे हैं उनको कोचिंग एनरोलमेंट नहीं कर सकता है, यानी कि जो 16 वर्ष से कम हैं वो कोचिंग संस्थानों में पढ़ने के लिए नहीं जा सकते हैं। इसके अलावा कोचिंग जो संस्थान है वो भ्रामक वादे नहीं करेंगे। कोचिंग है जो कोचिंग संस्थान है वो गारंटी नहीं देगा कि सिलेक्शन हो जाएगा या फिर अच्छे मार्क्स आएंगे या फिर अच्छी रैंक आने वाली, ये कोई भी वादा नहीं की जा सक किया जा सकता है। कोई भी अपराध में दोषी व्यक्ति जो है कोचिंग में टीचर अपॉइंट नहीं होगा। और टीचर यानी कि ट्विटर जो है और मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है ग्रेजुएशन यहाँ पर रहने वाली है। कोचिंग जो है अपने वहाँ मेंटल हेल्थ पर काम करेंगी और साइकोलॉजिस्ट को एक अपॉइंटमेंट करेंगी, फिर ही एडमिशन होने वाला है। वेबसाइट पर अपलोड करना होगा कि कितने समय में कोर्स कितने समय में कोर्स कंप्लीट होगा और सिलेबस कब तक पूरा होगा और यहाँ पर फीस जो है सब कुछ इनको वेबसाइट पर अपनी बताना होगा। यदि कोई बच्चा जो है बीच में कोचिंग संस्थान को छोड़कर जाता है तो उसको फीस भी वापस करनी होगी। अगर इन गाइडलाइंस का कोई भी पालन नहीं करेगा तो 1 लाख रुपए जुर्माना और कोचिंग का पंजीकरण भी रद्द हो सकता है। ये पॉइंट आप लोग ध्यान रखें, ये सब पॉइंट आपके लिए हैं। सो I hope आपको क्लास ये अच्छी लगी होगी। इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा, आप लोग उसको वहाँ पर ज्वाइन कर लें। और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद। जय।